नमस्कार दोस्तों, अब तक हिस्ट्री की हम दो क्लास कर चुके हैं और आज हम हिस्ट्री की तीसरी क्लास करने जा रहे हैं, जहां हमने अब तक यह पढ़ा है कि किस प्रकार से मोहम्मद गौरी की मृत्यु के बाद कुतुबुद्दीन ऐबक ने दिल्ली सल्तनत की नींव रखी और उसके बाद सुल्तान इल्तुतमिश ने किस प्रकार से दिल्ली सल्तनत को आगे बढ़ाया। इसके साथ साथ गयासुद्दीन बलबन का क्या योगदान था, ये सब हम पिछली वीडियो में बात कर चुके हैं। तो यदि आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो सबसे पहले उन दोनों वीडियो को जरूर देख लीजिए ताकि आपको चैप्टर को समझने में आसानी हो। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे खिलजी वंश की, जहां हम ये बात करेंगे किस प्रकार से खिलजी वंश की स्थापना जलालुद्दीन खिलजी ने की और इसके बाद हम अलाउद्दीन खिलजी की बात करेंगे। सबसे इम्पोर्टेंट टॉपिक है आज का ये, और ये पेपर में हमेशा आता है कि अलाउद्दीन खिलजी के आर्थिक सुधारों की व्याख्या कीजिए। हंड्रेड परसेंट ये पेपर में क्वेश्चन आता है। तो चलिए शुरू करते हैं, वीडियो को अंत तक जरूर देखिए ताकि आपको क्वेश्चन के आंसर मिल सकें। तो देखिए, सबसे पहले मैं अपनी भाषा में समझा दूँ इस चैप्टर को। तो जब हम जलालुद्दीन खिलजी की बात करते हैं तो जलालुद्दीन खिलजी को ना फिरोज के नाम से भी जाना जाता है और इसी ने खिलजी वंश की स्थापना करी। हालांकि जब ये खिलजी वंश की स्थापना करेगा उस समय इसकी आयु सत्तर साल की रहेगी, यानी कि सत्तर साल का एक वृद्ध राजा बन जाता है भारत में, और इसका शासनकाल छः सालों का होता है। वह बलबन जब शासन कर रहा था तो बलबन के शासनकाल के दौरान ना एक बड़ा सेनापति था और उसने मंगोलों के विरुद्ध बहुत सारे जो युद्ध बलबन ने लड़े थे उन सभी युद्धों में इसने क्या करा था, सेना नायक का काम किया था। तो जब हम बलबन बलबन के बाद जलालुद्दीन खिलजी की बात करते हैं तो खिलजी वंश का संस्थापक कौन था? जलालुद्दीन खिलजी, जिसे हम किस नाम से जानते हैं? फिरोज के नाम से भी जानते हैं। दिल्ली सल्तनत की बागडोर बलबन वंश के हाथों से निकल कर किसके पास चली गई? इसी के पास चली गई। तो जब ये राजा बनता है ना जलालुद्दीन खिलजी, तो उस समय तुर्क सरदारों का बहुत प्रभाव रहता है। तो ऐसे में डर जाता है कि कहीं मेरे राजा बनते ही तुर्क सरदार विद्रोह ना कर दें और मुझे राज गद्दी से ना हटा दें। तो इसीलिए एक नए शहर की स्थापना करता है, शहर ए नौ। यानी कि इसकी सबसे बड़ी बात क्या थी कि इसने एक नए शहर की स्थापना करी दिल्ली के पास, शहर ए नौ। और शहर ए नौ की स्थापना के बाद इसने यहीं से शासन को चलाया। हालांकि ये केवल छः सालों तक ही रहा, बारह सौ नब्बे से बारह सौ छियानवे, यानी कि ट्वेल्व नाइन जीरो से लेकर ट्वेल्व नाइन सिक्स तक। लेकिन ये यही चाहता था कि जितने भी तुर्क सरदार हैं वो उसके वफादार बने रहें। इसके साथ साथ दिल्ली सल्तनत को आगे बढ़ाए। इसीलिए उसने बहुत ही सूझबूझ से काम किया और बहुत ही नम्रता और दयालुपन से काम किया। लेकिन फिर भी जलालुद्दीन खिलजी उतना शासन उतने अच्छे से शासन नहीं कर पाया जितने अच्छे से शासन करना चाहिए था। उसका कारण एक तो सबसे बड़ी बात यह थी कि इसका आधा समय तो इसी में चला गया कि अपने सरदारों को अपना वफादार बनाए। इसके लिए ये क्या करेगा, विभिन्न प्रकार की नीतियाँ चलाएगा। इसके साथ साथ जो विरोधी होंगे जैसे कि राजपूत राज्य, उधर रणथंभौर के चौहान, ये सब भी क्षेत्रीय शक्ति बनने की सोचेंगे। तो सुल्तान रेवाड़ी, नारनौल, झाई तथा मंडावर नामक स्थानों पर वो विजय प्राप्त करेगा और वहाँ के विद्रोहियों को दबा देगा, स्थानीय शासकों को तहस नहस कर देगा। लेकिन इसी दौरान क्या हो जाएगा, मंगोलों का आक्रमण हो जाएगा।
तो जलालुद्दीन खिलजी के शासनकाल में फिर से देखिए मंगोल एक चुनौती बने हुए थे सल्तनत काल में, क्योंकि मंगोल पूरे चीन के क्षेत्र जीतने के बाद भारत की ओर सीधे उनकी नजरें थी, लेकिन बार बार वो आक्रमण करते थे और लूट लपेट करके चले जाते थे। तो जो खिलजी शासनकाल है इसमें मंगोलों के सबसे ज़्यादा आक्रमण होंगे और सारे आक्रमणों की चर्चा हमारे चैप्टर में की गई है। तो जी इतिहासकार जियाउद्दीन बर्नी ये कहता है कि मंगोलों ने दिल्ली की उत्तर पश्चिमी सीमा पर हमला बोल दिया, यानी कि भारत के उत्तर पश्चिमी सीमा पर हमला बोल दिया। मंगोलों की सेना में लगभग एक डेढ़ लाख लोग थे और इस विशाल सेना का जो सरदार था वो था अब्दुल्ला। जलालुद्दीन खिलजी को मंगोलों से लड़ने का एक लंबा अनुभव था, क्योंकि वो बलबन के शासनकाल में सैनिक रह चुका था। ऐसे में उसने इस हमले की सूचना मिलते ही, भले ही वो बुढ़ापे में था, लेकिन फिर भी मंगोल सेना से टक्कर लेने के लिए पहुंच गया। शुरू में दोनों सेनाओं के बीच में एक खूंखार लड़ाई हुई और दोनों सेनाओं को ये पता चल गया इस युद्ध में हमें कुछ मिलने वाला नहीं है। ऐसे में दोनों सेनाओं ने क्या करा, बातचीत पर राजी हो गए। मंगोलों का मुख्य सरदार अब्दुल्ला ने सुल्तान से भेंट की और दोस्ताना माहौल में ये भेंट हुई और इसके बाद वो लौट आया। तो इस लेकिन मंगोलों का एक सरदार था उल्गू, जो कि अपने सैनिकों के साथ जलालुद्दीन खिलजी की सेवा उसने कबूल करी। यानी कि जलालुद्दीन खिलजी की एक मनोवैज्ञानिक जीत थी कि एक तो संधि हुई, पहली बात मंगोल जीत नहीं पाए, दूसरी बात मंगोलों का ही एक बंदा उन्होंने एक सरदार अपने राज दरबार में रख दिया जो कि सैनिक के रूप में उनका कार्य करेगा और उसके लिए उसे वेतन निश्चित कर दिया। इसके बाद मंगोल वापस लौट जाएंगे। जो मंगोल दिल्ली के निवासी बन जाएंगे उन्हें नए मुस्लिम यानी कि नव मुस्लिम कहा जाएगा। और आज जो हम दिल्ली में मंगोलपुरी के नाम से जानते हैं वो मंगोलपुरी इन्हीं के द्वारा बसाई गई बस्ती थी। जब तक सुल्तान जिंदा रहा मंगोलों के आक्रमण का फिर से उसे सामना नहीं करना पड़ा। हालांकि जैसे ही जलालुद्दीन खिलजी अपने शासन का राजभोग का आनंद लेना चाहेगा तभी उसकी मृत्यु कर दी जाएगी उसके दामाद के द्वारा, क्योंकि उसका दामाद जो अली था वो एक युद्ध जीतकर वापस आ रहा था और ये युद्ध था देवगिरी का। तो देवगिरी का युद्ध ये जीतकर आ रहा था और अपने साथ इसने बहुत सारा सोना चांदी और लूट का माल रख रखा था। ऐसे में वो क्या करता है, अपने ससुर को बुलाता है यानी कि जलालुद्दीन खिलजी को बुलाता है और कहता है कि ये लूट का माल आपके लिए है, और वहीं पर उसे क्या देता है, विष दे देता है और उसकी हत्या करवा देता है। अलग अलग लोगों की अलग अलग राय है। कुछ इतिहासकार ये लिखते हैं कि उसकी हत्या कर दी, कुछ कहते हैं विष पिलाकर हत्या कर दी। खैर जो भी हो, जलालुद्दीन खिलजी मारा गया और किसके द्वारा मारा गया, अपने अपने दामाद अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा। तो अलाउद्दीन खिलजी ने अपने ससुर की हत्या कर दी और खुद शासक बन गया।
अलाउद्दीन के शासक बनते ही वही समस्या फिर से नए रूप में आती है और उस समस्या का नाम है मंगोलों का आक्रमण। अलाउद्दीन खिलजी अभी दिल्ली के सिंहासन पर बैठे हुए उसे एक ही साल हुआ था कि कादर के नेतृत्व में एक बहुत बड़ी सेना मंगोलों की भारत पर आ धमकती है, जहां भारत के उत्तर पश्चिम के क्षेत्र से मंगोलों की हमला की सूचना मिलती है किसको, अलाउद्दीन खिलजी को। और उसे पता चलता है कि उस सेना का नेतृत्व कादर कर रहा है।
सुलेमान पहाड़ से गुजरते हुए मंगोल की सेना ने व्यास नदी, झेलम नदी और सतलुज नदी को पार किया और रास्ते में जितने भी क्षेत्र पड़े, इन क्षेत्रों में बड़ी मात्रा में लूटमार मचाई और बेहद भयानक तबाही मचाई। जल्दी उन्हें आगे बढ़ने से रोकने के लिए अलाउद्दीन खिलजी ने अपने भाई उलुग खां को आदेश दिया कि वो जाए और उस सेना को वहीं के वहीं रोक दे। अब इससे यह स्पष्ट हो गया कि लड़ाई को टाला नहीं जा सकता था। बेहद घमासान युद्ध हुआ और इस युद्ध में बीस हजार मंगोल मारे गए। हजारों मंगोलों को कैदी बना लिया गया और दिल्ली में इन पकड़े गए कैदियों को हाथियों के पैरों के नीचे रौंद डाला गया। तो इस प्रकार से कादर का जो पहला आक्रमण था, ये आक्रमण खिलजी जीत गया और बड़े पैमाने पर मंगोल सेना में अफरा तफरी इसने मचाई। लेकिन मंगोल यहीं पर नहीं माने। बारह सौ निन्यानवे में सल्दी के नेतृत्व में एक बार फिर से मंगोलों ने हमला करा और जाकर सीधे सीरी के किले पर अधिकार कर लिया। देखिए यहाँ पर सीवी लिखा है, हालांकि ये सीरी है। सहवान का प्रदेश सिंध के पश्चिम किनारे के पार स्थित था और इसी प्रदेश में था कौन सा किला? सीरी का किला। इस समय जफर खां समाना को बुलाया गया। अलाउद्दीन खिलजी के आदेश के अनुसार सीरी के किले पर घेरा डाला गया और विजय प्राप्त की गई। दो साल के अंदर मंगोलों की ये दूसरी हार थी, लेकिन फिर भी मंगोल मानेंगे नहीं। अब की बार का आक्रमण बड़ा खतरनाक होगा और ये आक्रमण करेगा कुतलुग ख्वाजा। जाड़े का मौसम था, सन था ट्वेल्व नाइन नाइन। मावारा उन्नहर के मंगोल शासक ने अपने बेटे कुतलुग ख्वाजा को दो लाख सेना के साथ दिल्ली सल्तनत पर हमला करने के लिए भेजा। यानी कि जो मंगोल शासक था उसका नाम क्या था? मावारा उन्नहर। और ये अपने बेटे कुतलुग ख्वाजा को भेजेगा दो लाख की सेना के साथ कि जा दिल्ली पर हमला कर दे। इस हमले का लक्ष्य केवल लूटमाट करना नहीं था, बल्कि कुतलुग ख्वाजा तेजी से दिल्ली पहुंचकर उस पर अधिकार करना चाहता था। वो दिल्ली सल्तनत का शासक बनना चाहता था, इसलिए रास्ते में शहर, कस्बे और किले को छोड़ दिया। यानी कि पहले की जो मंगोल सेना थी वो उन्हीं क्षेत्रों में तबाही मचाती हुई निकलती थी, लेकिन इसने उन क्षेत्रों पर कुछ नहीं किया और आज हमका दिल्ली तक। दिल्ली से सिर्फ छः मील की दूरी थी। अगर वो छः मील की दूरी पार कर लेता तो दिल्ली के किले तक आ जाता। एक मील में 1.6 किलोमीटर होता है भाई, 1600 मीटर। तो छः मील की दूरी बस दिल्ली के किले से। ये खबर सुनते के साथ ही दिल्ली की सेना यानी कि अलाउद्दीन खिलजी की सेना में खलबली मच गई। कितना करीब पहुंच गया दुश्मन और हम क्या कर रहे हैं। दिल्ली के कोतवाल अला उल मुल्क ने अलाउद्दीन खिलजी से कहा कि भैया दिल्ली छोड़ दे, लेकिन सुल्तान ने इस सलाह को मानने से इनकार कर दिया। अत्यंत साहस और दृढ़ता का सबूत देते हुए अलाउद्दीन खिलजी ने अपनी सेना के साथ किली के मैदान में लड़ाई लड़ी और उसने अपने सरदारों को यह आदेश दिया कि जब तक मैं तुम्हें आदेश ना दूं तब तक कोई भी लड़ाई नहीं लड़ेंगे। लेकिन उसका एक स्वामी भक्त था जफर खान। जफर खान ने जब अपने सामने को मंग-, जब अपने सामने मंगोलों को देखा तो उसकी जीप लबलबा गई। उसने सोचा ये मंगोलों को, इन मंगोलों को मैं अभी के अभी मार दूं। तो जफर खान मंगोलों को सामने देखकर उनसे जूझ पड़ा। मंगोल भाग खड़े हुए। उनका पीछा जफर खान अपने सेना के साथ कर रहा, यानी कि मंगोल आगे आगे भाग रहे थे और जफर खान उनके पीछे पीछे भागे जा रहा था।
जफर खान अपने घोड़ों से इतनी तेज उनका पीछा कर रहा था, इतनी तेज पीछा कर रहा था कि जफर खान की सेना ही पीछे छूट गई और लगभग एक हज़ार सैनिक ही जफर खान के पास रह गए। जब मंगोलों ने देखा कि जफर खान की सेना पीछे रह गई और उसके पास सिर्फ एक हज़ार सैनिक ही रह गए हैं, तो उन्होंने क्या करा, घात लाकर उस पर युद्ध छेड़ दिया। मंगोलों की सेना कहाँ दस हज़ार और कहाँ इसकी सेना एक हज़ार। बहादुरी से लड़ता हुआ फाइनली जफर खान मारा गया। यानी कि ज़्यादा जल्दबाजी भी आपको मृत्यु की ओर ले जाती है। तो जफर खान की हत्या और उसकी सेना की हार अलाउद्दीन खिलजी के लिए एक बहुत बड़ा धक्का थी, लेकिन फिर भी उसने डटकर मुकाबला किया और अंत ये हुआ कि मंगोलों की सेना को वापस लौटना पड़ा, क्योंकि मंगोल की सेना ये समझ चुकी थी कि वो अलाउद्दीन खिलजी से नहीं जीत सकती। लेकिन मंगोल यहाँ पर भी नहीं रुके और अब की बार एक बार फिर से आक्रमण करते हैं, क्योंकि मंगोलों को यह सूचना मिलती है कि अलाउद्दीन खिलजी दिल्ली से दूर चित्तौड़ पर चढ़ाई करने गया है। उन्होंने इस मौके का पूरा पूरा लाभ उठाने की कोशिश करी और उनका एक सरदार था तरगी। तरगी ने क्या करा, एक लाख बीस हजार सैनिकों को लेकर चल पड़ा कहाँ पर, दिल्ली की ओर। तरगी का ये आक्रमण तेरह सौ तीन में हुआ था। वो समझ रहा था कि अलाउद्दीन की गैर हाजिरी में वो दिल्ली पर अधिकार कर लेगा, लेकिन वो इतनी तेजी से दिल्ली में नहीं आ पाया जितनी तेजी से अलाउद्दीन खिलजी चित्तौड़ को जीतकर दिल्ली वापस आ गया। ऐसे में एक बार फिर से युद्ध होता है और बहुत बड़े पैमाने पर लोग इसमें मारे जाते हैं। तरगी समझ जाता है कि वो अलाउद्दीन खिलजी की मौजूदगी में कभी भी दिल्ली को नहीं जीत पाएगा और दो महीने के बाद तरगी अपनी सेना लेकर वापस लौट जाता है। हालांकि तरगी के हमले ने अलाउद्दीन खिलजी की आंखें खोल दी और उसने कहा कि मैंने ये बचा तो लिया है, लेकिन जल्दी ही मुझे सैनिक, राजनीतिक और आर्थिक क्षेत्रों में मजबूत सुधार करने पड़ेंगे ताकि हम मंगोलों को पूरी तरीके से क्या कर दें, निपटा दें। अब की बार तीन लोगों की सेना मिलकर आएगी मंगोलों की तेरह सौ पाँच में। अली बेग, तरताक और तरगी, ये तीनों मिलकर आएंगे। एक बार फिर तेरह सौ पाँच में मंगोलों ने दिल्ली सल्तनत पर आक्रमण कर दिया और मंगोलों की सेना का नेतृत्व इस बार कौन कर रहा है, अली बेग, तरताक और तरगी। झेलम नदी को ये तीनों पार कर देते हैं, लेकिन उसके बाद तरगी वापस लौट जाता है, कहता है भाई मैं नहीं जा रहा लड़ने। फिर बचता कौन है, अली बेग और तरताक। अमरोहा मौजूदा जो उत्तर प्रदेश का एक जिला है, इसके आसपास अलाउद्दीन खिलजी ने एक हिंदू सरदार को रखा था जिसका नाम था मलिक नायक। इसका यहाँ पे जोरदार मुकाबला हुआ और कई हजार मंगोल सैनिक मार दिए गए या गिरफ्तार कर लिए गए। अली बेग और तरताक ने भी हथियार डाल दिए। युद्ध बंदियों को फिर से वही या तो मौत के घाट उतार दिया गया या जेल में ठूस दिया गया। इतिहासकार एसामी के अनुसार अली बेग और तरताक को भी कुछ समय बाद मार डाला गया। और एक बार फिर से अंतिम आक्रमण होगा, कबक, इकबाल और ताइबकू के आक्रमण। इस आक्रमण में कबक को बंदी बना लिया जाएगा और उसके सारे साथियों को मार दिया जाएगा और कैदी बना लिया जाएगा। कबक, इकबाल और ताइबकू के हमले से मंगोलों की जो ये हमले थे उस हमलों की आखिरी कड़ी थी, यानी कबक, इकबाल और ताइबू का जो हमला था ये आखिरी हमला था। इसके बाद मंगोलों के हमले खिलजी शासनकाल में नहीं होंगे। तो अब तक हमने इस चैप्टर में ये पढ़ा है कि किस प्रकार से चाहे वो खिलजी वंश का संस्थापक जलालुद्दीन खिलजी हो, चाहे वो अलाउद्दीन खिलजी हो, इन दोनों ही सामने एक कॉमन समस्या थी। वो समस्या थी क्या? मंगोलों का आक्रमण। लेकिन अलाउद्दीन खिलजी बड़ी बहादुरी से साथ बार बार जो मंगोलों के होने वाले आक्रमण थे उनसे निपटता है, और ना सिर्फ निपटता है बल्कि उन्हें बहुत बुरी तरीके से हराता भी है। आगे इस चैप्टर का जो सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न है वो शुरू होता है, जो कि पेपर में आता ही आता है। तो वो प्रश्न क्या है? प्रश्न ये है कि अलाउद्दीन खिलजी के प्रशासनिक सुधार, आर्थिक सुधार और सैनिक सुधारों का उल्लेख कीजिए। तो हम अलाउद्दीन खिलजी के प्रशासनिक सुधार, आर्थिक सुधार और सैनिक सुधारों का उल्लेख इसी चैप्टर के पार्ट फोर में करेंगे। आशा है आपको लेक्चर समझ में आ रहा होगा। अपना पूरा समर्थन हमें दीजिए और वीडियो को लाइक कमेंट करके हमें ये बताइए कि आपको ये लेक्चर समझ में आ रहे हैं। तो मिलते हैं आपसे अगले पार्ट में अलाउद्दीन खिलजी के प्रशासनिक और आर्थिक सुधारों के साथ।